हलोicha mog1 अजका हमरे एनफ टॉपट कोसुरी इन इंडिया हम यह पर दीखेंगे भारत में सिक्कों का विकास क्वंब्रखरम सिक्का भी बोलते हैं भारत में सिक्कों का विकास देखेंगे किस तुन टाइप से हमारे सिक्कों की विकास क्या का इसका evolution process का क्या है कि हमारे culture का बहुत important topic आता है coins आप हम देखेंगे भारत में इसको का विकास किस प्रिकार्ड से हैं आप भारत में सिक्को का विकास हुआ है क्या का उसका पैटरन चला है उसको क्या लेकर वो ड्राइब हुआ है क्यों इसको मोलते हैं कि study of coin को बोले जाता है numismatic जादलव सिक्का सास इसको बोला जाता है सबसे पहले जो evidence found हुआ है चाइना और ग्रिस में 700 बीसी के अंदर जो फिर्स्ट evidence क्या भोएन को बोला जाता था इससंता सबसे यहां पर पंच करते थैं मिशन करने के और यह जो सिक्का था जरूरी नहीं सर्कुलर हो अलगलग सेप में यह अबलीबल होता था यह मतलब जो इर्रेगुलर से बगएर इसमें प्रॉबाइट होती थी उस टाइम तो को बोला जागा है तो कर्शा पन वही बढ़ा जिससे हमारी करशा पन कर्शा पन से हमारा करंशी बढ़ निकला है यह इस का यह अग्ड़ आता है करणसी वह कर्शापन बढ़ सही निकला करसापण बोला जाता था पहले से पहले से को करसापण बोल जाता है इसके अलावा पन्ना भी इनको बोला गया है यह जो कौइन मांट होते थे 6th century का माइट होते थे गंगा प्रेन के अलगलए kingdom जनपत महा जनपत की जाते थे यह regular बने अने से उफिलッर मतला हुठ नहीं था लेकिन in the standard और जुन है इसल्वर के बने सिल्वर मेट कोई उते थें अगहला हम देखते हैं जो Moran that category in the marking में चहरणने को मैंजिंख किया है मैं इसको पैर रूपा बोला पेंधे इसके अलावा सुर्णपा बोला गया जो सवने के स्क्वे होते थे ताम रूता उबला जो सिंद्वल सब्सक्राख предлаг ऐसकों यहां पर होता था इन्हों पंड़ेती होता था पचास से चोण ग्राम होती थी तिर होती फारवावा पटी 32 रत्ती इंडी कि यसको कर्सा आपनों जाता है इसको अगला इंडो ग्रिक के अंदर ते ख़र कोईन के सिल्वर की कौन कौन कर निकल के क्न कौनın Unix और इन में जो Greek जो लेंग्वेज है उसके अंदर एक साइड Greek में मैं इसके साथ जो Greek डैटीज है जी उस है अर्कूलस है अपोलो है इनकी वापस इमेज होती थी को साइनिस्टी को बला जाता है को साइनगें सिक्कों के विकास में को साइन डैनिस्टी का बहुत बढ़ा युकदान रहा है और इस नहीं सबसर पहले इसके बोले जाता है नोन for the purest कोइन मतलब हारत में प्यॉररेस्ट गोइन चलाने का सरेज दिया जाता है कुर्षाण के नी इसके बाद में जुडूर गॉल्ड दिया था और यह जो सिक्का आता है गोल्ड का सिक्का था जो कनिस्क नहीं किया था कनिश का स्पक्राइब का टा एक तरफ कर्के की एक सर्फ होती थी जिसमें फुरी फोशार में खड़े हुए हैं और दूसरी तरफ उसी था के अंदर जो भगवान बुद्धि की एकक में इस लेज इस सिंबल होते थे बैक्टरियन सिंबल इसमें बाद में वह इंडियन सिंबल की तरफ भी चलना ही स्टार्ट होगे अगले सक्रूल देखते हैं जो बैस्ट नियरा राजस्तान गुजरत बगरा के आसपार राज करते थे कि कि इनके सिंबल के ऊपर जो किंग का चहरा मतलक है एक साइड में और दूसरी साइड में क्या है बुद्ध्धिष इस्तूपा चेतर बगरा रहा और यह जो इनका पैटरन था इन्होंने सातवहान सात्मान डाइनिस्टी से वह जो रूत कि अंदर यह थे एक तरफ जो है इं अगले स्कृप्ट में हम गुपताईष देखते हैं गुपताईष के अंदर यहां पर जो मैंसन हुआ में सम्सृंस के अंदर लिखा गया सिक्कों के ऊपर ब्रहामी स्कृप्ट यूंज हुई है और मेंनली जो है गोल्ड के सिख्ञी के पर प्रचलित हुआ करते दिन के के बने होते थे जिनकी तरफ एक तरफ का है हैड ऑफ किंग मतलब कींग का फेस होता था और दूसरी साइड पीकॉक मैंसन था चालुप का डाइनिस्टी ने भी क्या किया इमेज टैंपल उन्हों से क्यों के उपर टैंपल की इमेज लौन की इमेज लिजेंट और वन साइड और दूसरी साइड उन्होंने ब्लैंक रखनाय स्टाट किया राजपू डैनिस्टी में मोश्टली गोल्ड के कौइन यूज किया इसके लाभा कॉपर है बिलिया ने इनके कौइन भी रियरली इनका यूज मिलता है तो इनका जो कि वह किंग का नाम संस्कृत में लिखा होत हैं इनके उपर एलिफेंट की इमेज होती थी लेटर बड़ बाद में क्या थी यह फिस करने स्टार्ट कर दिये मतलब में मतलब मचली बगरा की में मिलनी स्टार्ट हो गए थी और इनके उपर इंस्क्रिप्शन जो था संस्कृत में लिखा हुआ था इसके अलाभा कॉपर पर स्टार्ट कॉइन जो सक्के फाले का था राजस से मारे कषुबांट कम न को को सुना बाद करी कि बकिने स्केमट के उस contradiction में मतलब और ईंश्यशाह संस्क्रिप्शन के राजंद्रवन जो थे उन्होंने अपने सिक्कों के ऊपर टाइगार ओफिस का हेंब इंस्क्रिप्ट कराये था अगला हम देखते हैं पलब डाइनिश्टी के जो उनके जो फिकार आती है वह लाइन ऐन कॉइन सेर का इमेज को कौाइन के ऊपर उन्होंने यूज किया था दिल्ली सल्टनत का इल तुमिस जो दिल्ली सल्टनत का बस्ता हुआ करता था उसने तक्यों और प्र की इड़का बीडियूस किए अलाउल दिन केऊना अधेड्स किया उसमें ऐधा क्षलीपा की नाम को द्रॉप करा दिए पहले कलिपा का नाम चला रहा था गोड़ के टाइम से उन्हें और रिप्लेस करा दिया उसको रिप्लेश करा दिया मौम्मद तुमने जैसे पागल वस्ता कहा जाता था उसने ब्रोंज और कॉपर के सिक्के पर चिलत करवाई तोकन करनसी बर धीरे-धीरे क्या थी वह चीज फ्लॉप हो गई के दर हुए मैं हिमाइय की बाद में और पहले जो राजा बना था उसने दो टाइप के ए स्टैंडर व्बेट रखा कौईन कहा अंदर पहला था मोछ म् सेवन्यूं और दूसरा हमारा copper coin जो 330 grain का होता था silver coin वाले को हम रुपी बोलते थे और copper coin वाले को हम क्या है दाम बोलते थे अगला हम देखते हैं विजे नगर एंपायर विजे नगर एंपायर जिसके किर्शन देवराय फैमस राज़ा को करते थे उन्होंने इसके लाबह उन्होंने प्यॉर और silver copper का भी यूज किया और इनके description जो होते थे सिक्कों के उपर वो connect language और संस्कित language में पाये गए और इसके लाबह जो image होती थी डवल-headed eagle ठीक है एक image होती थी जिसने elephant को पकड़ रखा है और इसके लाबह बेरियस हिंदु देवी देपताओं की फोटों इन्होंने यूज किया है अगले मुगल ने यूज की महर महर मतलब जो आइन अकबर ने अगवर ने इनका जो टाइटल होता था नागरी स्क्रिप्ट में होता था अगला है बोद्याइड डाइनिस्टी यह मैसूर की डाइनिस्टी आती है यहां पर जो किंग थे पांती राय नरासा बोस बोर इन्होंने image of नरसिम अपतार इन्होंने अपने सिक्को के बद आरसे अपतार बगवान विश्णु का अपतार आता झो प्रवा को बचाने के लिए नरसिंग अपतार था सिक्कों का बेट होता तो यह हमारे जैनली रही इंडिया के सब्सक्राइब कर से हुआ है और बाद में आज तक आते हैं इंडिया के अंदर दीरे दीरे क्या है 2011 में पारित होता है और इसके अकॉर्डिंग क्या है सिक्के अंदिया अध्यू ध्यू था क्यों सिक्केश